हेलो बच्चों, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे channel JRM Education Hub में। और मैं आप लोगों को बता दूं कि आज हम ट्वेल्थ क्लास का physics का चैप्टर वन लेकर आए हैं। बोर्ड टारगेट बैच में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है बेटा, ठीक है। तो ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं बेटा वो ट्वेल्थ क्लास के physics के हैं, ठीक है। चैप्टर वन लेके आए हैं, चैप्टर का नाम है ELECTRIC CHARGES AND FIELDS, ठीक है बेटा। तो अब जो बच्चे ट्वेल्थ में हैं उनको आपके दोस्त होंगे या फिर आपके भाई वगैरह हों, जो भी हों, उन्हें बता दीजिएगा कि हमने चैप्टर फर्स्ट जो है physics का उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज डाल दिए हैं, ठीक है बेटा। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे और ये आप करके जाएंगे एग्जाम्स में बोर्ड्स के लिए, जो आपसे डायरेक्टली ये क्वेश्चन आपके बोर्ड में पूछे जाएंगे, ठीक है बेटा। बाहर से कुछ नहीं आने वाला है। वो कहते हैं ना, बच्चे कहते हैं कि आउट ऑफ सिलेबस आया है, बाहर से कुछ नहीं आता, बस आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, समझ रहे हो। तो ये आपके क्वेश्चन अगर क्लियर होंगे तो आप पक्का है कि आप करके आएंगे, ठीक है बेटा। अगर आपको 90 प्लस भी स्कोर करना है ना, अच्छे मार्क्स लाने हैं, मैं कहूँ 90 का 95 प्लस आ जाएंगे अगर आप जितना करवाते हैं उतना करके जाते हैं तो, ठीक है बेटा। इससे बाहर से मुझे नहीं लगता कोई एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है बेटा। चलिए, तो हम क्लास ट्वेल्थ का कुछ भी जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो लेकर आए हैं। तो शुरुआत करने से पहले एक बार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है बेटा। चलिए तो शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन वन से शुरू करते हैं और देखिए क्या कहता है। पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, derive an expression for the electric field at a portion on the axial equatorial position of an electric dipole. हाँ याद रखना बेटा कि एक इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है ना, इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है ना, पता ही है आप लोगों को। तो उसमें कह रहा है एक्सप्रेशन, मतलब अब क्या करना है आपको, एक्सप्रेशन निकालनी है। देखिए physics में मोस्टली या तो डेरिवेशन होता है या न्यूमेरिकल्स होता है, थ्योरी बहुत कम होती है, ठीक है बेटा। डेरिवेशन जो मोस्टली जो आते हैं वो डेरिवेशन आते हैं, ठीक है। थ्योरी भी होती है पर उतनी नहीं होती है, ठीक है, न्यूमेरिकल्स होते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसमें क्या करना है आपको, derive an expression for the electric field at a portion on the axial equatorial position of an electric, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल के एक्सियल पॉइंट पर और इक्वेटोरियल पॉइंट पर क्या इलेक्ट्रिक फील्ड आपको निकालना है, उसको ड्राइव करना है, किस तरीके से निकालेंगे वो एक्सप्रेशन आपको ड्राइव करके दिखानी है, ठीक है बेटा। चलिए, तो पहला क्वेश्चन समझ में आ गया किस इस पर, एक तो एक्सियल पॉइंट पर और इक्वेटोरियल, दोनों आपके मैं आराम से एनसीईआरटी में दे रखे हैं, आप कर सकते हैं क्लियर, ठीक है बेटा। तो इसका आपको डेरिवेशन करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कूलॉम्ब्स लॉ, और कूलॉम्ब्स लॉ से न्यूमेरिकल्स भी बहुत ज्यादा आ जाते हैं, ठीक है बेटा। तो Coulomb's law and express it in vector form, हमेशा याद रखना कूलॉम्ब्स लॉ जो पूछता है वो वेक्टर फॉर्म में ज्यादा पूछता है, ठीक है बेटा, स्केलर फॉर्म में नहीं पूछता, नॉर्मल फॉर्म में आपको कम पूछेगा, वेक्टर फॉर्म में आपसे ज्यादा पूछता है, ठीक है बेटा। क्या कूलॉम्ब्स लॉ जो है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इससे न्यूमेरिकल्स भी फंसते हैं, ठीक है, न्यूमेरिकल्स भी आएगा इससे, हम अभी न्यूमेरिकल्स भी करवाएंगे। और जो ये जो है वो प्रीवियस ईयर से रिलेटेड सारे क्वेश्चन है, ठीक है बेटा, जो हम थोड़ा सा क्या कहते हैं निचोड़ निकाल के लाए हैं आपके लिए, ठीक है। चलिए तो state Coulomb's law and and express it in it in vector form. आपको ये बताना है कि पहले तो कूलॉम्ब्स लॉ होता क्या है वो आपको बताना है, ठीक है, और उसको वेक्टर फॉर्म में आप एक्सप्रेस करेंगे, बताएँगे कि किस तरीके से होता है, ठीक है बेटा। तो दो क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये वाला खासकर बहुत है, ऊपर वाला ही बहुत है, इसमें से कोई एक पूछेगा आपसे पक्का है, इतना मुझे इतना क्लियर है कि या तो एक्सियल पॉइंट पर पूछेगा या फिर इक्वेटोरियल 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 पॉइंट पर आपको पूछेगा। एक डाइपोल के किस पे, या तो एक्सियल पे पूछेगा या फिर इक्वेटोरियल पे पूछेगा, एक क्वेश्चन कोई सब पूछेगा, ठीक है। और क्या निकालना है आपको पता ही है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना होता है उसमें, ठीक है। तो अभी दोनों क्या कर लेंगे, क्लियर हो जानी चाहिए आपके, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, find the expression for electric field. क्या निकालना है बेटा, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। कहां पर, electric field intensity at a point on the axis of a uniformly charged ring. क्या कह रहा है वो कि यूनिफॉर्मली चार्ज्ड रिंग जो होगी ना, उसकी एक्सिस पर, किसके point on the axis of a uniformly charged ring, आपको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी निकालनी है, उसको आपको ड्राइव करके दिखाना है किस तरीके से एक इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी जो है वो किसके यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग के एक्सिस पे कैसे निकालेंगे। तो ये वाला क्वेश्चन ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है बेटा। एक चार्ज रिंग है, ठीक है, ये एनसीईआरटी का डायरेक्ट लिया आपसे कि ये देखो, मुझे नहीं लगता कि एनसीईआरटी से बाहर कुछ आता है, सिलेबस बाहर से कुछ नहीं आता, आउट ऑफ सिलेबस एग्जाम में कुछ नहीं आता। बच्चे कहते हैं ना आउट ऑफ सिलेबस आया, आउट ऑफ सिलेबस नहीं आता कुछ भी, आउट ऑफ, वो पागल बनाते हैं बच्चे आपको, ठीक है। वो उनका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है या फिर क्वेश्चन थोड़ा घुमा के पूछ देता है, समझ रहे हो। तो इसीलिए आपको ऐसी तरीके से ये क्वेश्चन भी है यूनिफॉर्मली चार्ज, ये तो डायरेक्टली डायरेक्टली आपसे है कि आपको एक्सप्रेस, इसकी पे क्या देना है, आपको एक एक्सप्रेशन देना है, ठीक है, किस पर, यूनिफॉर्मली चार्ज रिंग है आपके पास एक, और उसकी एक्सिस पर आपको क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी की एक्सप्रेशन बतानी है, ठीक है, बता देंगे। चलिए ऑफलाइन क्लासेस में ये सब कुछ कवर करा चुके हैं हम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, define electric flux writes S S I unit. ये छोटा क्वेश्चन भी है लेकिन बहुत बार पूछता है, बहुत बार पूछता है। और ये हो सकता है जैसे पांच नंबर का क्वेश्चन आता है ना, लॉन्ग जो क्वेश्चन आते हैं चार या पांच नंबर के जो भी आते हैं, ठीक है, उसमें आपको फ्लक्स क्वेश्चन जो है ना ये वाला, वो आपसे डबल, जैसे एक, एक डेफिनेट एक क्वेश्चन दे दिया, ड्राइव करने के लिए दे दिया, ठीक है, और फिर दूसरे में आपसे ये भी पूछ दिया वही, तो पांच नंबर में ये आपसे ये बीच में ये भी पूछ देता है कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स बताइए उसकी ऐसा यूनिट क्या होगी। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मोस्टली ये क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत बार इलेक्ट्रिक फ्लक्स से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, आपसे न्यूमेरिकल से भी फ्लक्स से रिलेटेड पूछ देता है, ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, derive an expression for torque, torque most important torque पता है अभी को, derive an expression for torque on an electric dipole in a uniform electric field. एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, क्या है बेटा, इलेक्ट्रिक डाइपोल है, उसमें आपको क्या निकालने हैं, टॉर्क की एक्सप्रेशन निकालनी है, किसकी बेटा, टॉर्क की। और उसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो कैसा होगा, यूनिफॉर्मली इलेक्ट्रिक फील्ड होता ही, ऑब्वियस सी बात है इलेक्ट्रिक डाइपोल में, इलेक्ट्रिक डाइपोल in uniform electric field, और आपको निकालना है कि टॉर्क निकालना है आपको, तो टॉर्क, टॉर्क का आपको क्या देना है वहां पर, टॉर्क आपको पता होगा ना, तो टॉर्क का आपको वहां पर क्या देना है, एक्सप्रेशन देना है। ये भी आपको डेरिवेशन करना है एक तरीके से, समझ आ गया। और ये, ये भी आपको वैसे अगर एनसीईआरटी में दे रखा है ये, पर अगर एनसीईआरटी में अगर अच्छी अच्छी तरीके से समझ नहीं आता ना तो आप एस एल अरोड़ा ले लीजिए, ठीक है, उसमें अच्छी तरीके से दे रखा है आपको, ठीक है बेटा। चलिए, मुझे बहुत अच्छी लगती है एस एल अरोड़ा बुक जो है, ठीक है। चलिए, तो आपके चार से पांच क्वेश्चन ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप, derive an expression for work done in rotating an electric dipole in a uniform magnetic field. एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में एक इलेक्ट्रिक डाइपोल क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। क्या कर रहा है बेटा, रोटेट कर रहा है। तो उसके वर्क डन की एक्सप्रेशन देनी है आपको, क्या देनी है बेटा, कि जो भी वर्क डन होगा, समझ आ रहा है ना, उसकी एक्सप्रेशन आपको, ये भी आपको डेरिवेशन करना है, ठीक है बेटा। तो ये आपको छह क्वेश्चन थे जो मैंने करवा दिए, आगे हम करवा रहे हैं, तब तक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे और जल्दी तब तक हम इसे रफ कर देते हैं, ठीक है बेटा। ले लिया आपने स्क्रीनशॉट, चलिए मैं रफ कर देता हूं इसे, क्योंकि हमें थोड़ा जल्दी जल्दी कवर करना है अब, और भी चैप्टर है हमारे पास, और भी सब्जेक्ट है हमारे पास, ठीक है। तो हम सारे बोर्ड से रिलेटेड एग्जाम तक करवा देंगे, ठीक है बेटा। इससे बाहर से कुछ नहीं आएगा, अब एक आध क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा, पर आपको थोड़ा घुमा के आ जाएगा ना तो डरना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। डरते तो हमारे बच्चे वैसे भी नहीं है किसी से, ऐसी है। चलिए सेवेंथ क्वेश्चन लिखेंगे आप सभी लोग जल्दी। तो अब से देखेंगे सेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे। सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, state Gauss theorem and use it to find the electric field at a point due to. पहले तो आपको ये पूछना, ये तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, पहले तो आपसे ये पूछ रहा है कि पहले तो आपको बताना है कि गॉस थ्योरम होती क्या है, पता है ना गॉस थ्योरम होती क्या है, और फिर क्या करना है, गॉस थ्योरम का ही यूज करके हमें इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। क्या करना है, उसी को यूज करके देखो कहा क्या है, उसने कहा है कि गॉस थ्योरम बतानी पहले तो, और गॉस थ्योरम को ही क्या करना है, यूज करना है किसके लिए, इलेक्ट्रिक फील्ड को फाइंड करने के लिए। At a point due to, किसी एक पॉइंट पर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है, ठीक है, गॉस थ्योरम के द्वारा। अब कहां कहां करना है वो देखेंगे। पहला केस जो है वो दे रखा है कि an an infinitely large thin plane sheet has a uniform surface charge density. आपको पता है कि जो infinitely large thin plane sheet जो होती है उस पर क्या होती है, uniform charge, uniform surface charge density होती है, ठीक है। आपको एक तो infinitely large thin plane sheet के लिए क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है, समझ आ गया पहला केस। दूसरा देखेंगे, दूसरा क्या कह रहा है, दूसरा कह रहा है uniformly charge spherical conducting shell of a radius R. ये तो infinitely large thin plane sheet थी, है ना, कैसी थी ये, इन्फिनिटली थी लार्ज थिन प्लेन शीट। अब यहां पर किसकी बात हो रही है, यहाँ स्फेरिकल सेल की बात हो रही है जो कि कंडक्टिंग है, कैसी है बेटा, जिसमें करंट पास और ऑब्वियस सी बात है। तो uniformly charge spherical conducting shell of radius है, उसकी रेडियस आपको दे रखी है, रेडियस कितनी दे रखी है, कैपिटल आर दे रखी है, ठीक है। और उस स्फेरिकल सेल पर भी आपको क्या निकालना है, उसके एक पॉइंट पर आपको क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है। किसका यूज करके, गॉस थ्योरम का ही यूज करना है आपको, इसमें भी, इसमें भी और इसमें भी, तीनों में यूज करना है, ठीक है। थर्ड केस क्या करा, सेकंड केस समझ में आ गया। पहला किसका था, infinitely, infinitely large thin plane sheet थी। दूसरी किस, दूसरा क्या कह रहा है, दूसरा कह रहा है स्फेरिकल कंडक्टिंग सेल पे निकालना है आपको, ठीक है, उसका निकालना है। थर्ड क्या कह रहा है देखेंगे, a uniformly charge spherical non, एक आपको non conducting spheric solid sphere दे रखा है, यहाँ सेल था, सेल में और स्फीयर ये स्फेरिकल सेल है, ये सिर्फ क्या है बेटा, स्फीयर है, तो नॉन कंडक्टिंग सॉलिड स्फीयर है, वहां पर भी आपको गॉस थ्योरम का यूज करके, जिसकी रेडियस are दे रखी है, गॉस थ्योरम का यूज करके आपको इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है उसके एक पॉइंट पर, ठीक है बेटा, कर लेंगे। तो ये गॉस थ्योरम से, गॉस थ्योरम जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, आपको पता ही है, ठीक है, एक तरीके से गॉस थ्योरम शॉर्ट में निकाल देता है उसको, समझ आ रहा है ना। चलिए तो आपके क्या हो गया, ये सात क्वेश्चन हुए कंप्लीट। एट्थ क्वेश्चन आप देखेंगे, एट्थ क्या कर रहा है, डिफाइन इक्विपोटेंशियल सरफेस। ऑब्वियस सी बात है, क्या आपको पहले तो आपको बताना इक्विपोटेंशियल सरफेस होता क्या है, ठीक है, पहले आपको निकालना है कि इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या होता है। ये वाला क्वेश्चन करेंगे आराम से, अच्छा क्वेश्चन है। Draw equipotential surface for isolated point charge. पहले तो आपको आइसोलेटेड पॉइंट चार्ज के लिए क्या निकालना है, ड्रॉ इक्विपोटेंशियल सरफेस। एक इक्विपोटेंशियल सरफेस आपको ड्रॉ करना है किसके लिए, आइसोलेटेड पॉइंट चार्ज के लिए बनाना है, ठीक है। दूसरा यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए इक्विपोटेंशियल सरफेस बनाना है, एंड थर्ड किसके लिए, for a system of a two point charge, दो पॉइंट चार्ज के सिस्टम के लिए आपको क्या करना है, इक्विपोटेंशियल सरफेस ड्रॉ करना है, ठीक है। तो ये तीन है, पहले तो आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस बता देना है कि होता क्या है, what do you mean by equipotential surface. So so आप क्या करेंगे, उसमें एक्सप्लेन करेंगे, पहले तो आप उसकी डेफिनेशन लिखेंगे कि होता क्या है, आप उसको क्या करेंगे एक तरीके से अपना सही तरीके से एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, इक्विपोटेंशियल सरफेस को ही ड्रॉ करना है, किस किस के लिए, पहले तो आइसोलेटेड चार्ज के लिए, ठीक है, आइसोलेटेड पॉइंट चार्ज के लिए, दूसरा यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए, एंड थर्ड के लिए कोई दो पॉइंट चार्ज का सिस्टम है, ठीक है, for a system of two point charge, दो पॉइंट चार्ज के लिए आपको इक्विपोटेंशियल सरफेस ड्रॉ करना है। तो आपको तीनों केस में क्या करना है, इक्विपोटेंशियल सरफेस ड्रॉ करना है, ठीक है। तो ये हो गया आपके कितने, एट क्वेश्चन है जो कंप्लीट हो चुके हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इन्हें आप करके जाएंगे, ठीक है बेटा। चलिए इसे मैं इरेज कर देता हूं, आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन दिखेंगे। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन लिखेंगे आप सभी लोग, ठीक है बेटा, सब हो जाएगा, don't worry, tension नहीं लेनी। देखो वीडियो भी इतनी ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं है, हाफ आवर के समथिंग ये सारी वीडियोस जो हैं, क्योंकि हमें जल्दी और भी क्लास हैं और भी चैप्टर हैं तो उनको कंप्लीट करना है, ठीक है बेटा। डरना किसी बात से नहीं है और टेंशन नहीं लेनी। टेंशन अगर दिमाग में टेंशन होने लगे पढ़ते पढ़ते, अगर दिमाग में टेंशन आने लगे, देखो एक और बात बता दूं, अगर दिमाग में पढ़ते पढ़ते टेंशन आने लगे तो आप क्या करेंगे, आप करेंगे, आप गाने वगैरह सुन लिया कीजिए थोड़ा बहुत। हाँ ऐसा नहीं है, अगर आपको, अगर आपको लगे ना कि ज़्यादा बर्डन फील हो रहा है आपको दिमाग में, तो आप गाने सुनने बैठ जाइए, कोई अच्छे से पुराने से ओल्ड सॉन्ग सुन लीजिए, बड़े अच्छे लगते हैं, ठीक है, जो आपको अच्छे पसंद हो। हाँ जैसे कि वो गाना नहीं है एक, ऐसे गाने सुन लेगा, माना आप, वो कौन सा है ना, माना अपनी जेब से फ़कीर हैं, फिर भी यारो दिल के हम अमीर हैं, चले जो प्यार के लिए वो ज़िंदगी, मिटे बहार के लिए वो ज़िंदगी, हमें तो खुद से ज़्यादा तुम पर एतबार, जीना इसी का नाम है। तो ऐसी जीना है आप लोगों को खुशी खुशी, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी, बस अब गाना भी सुनने आप लोगों ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखेंगे आप सब। तो अब आप लोग देखेंगे आपके वो क्वेश्चन जितने भी थे, एट्थ क्वेश्चन हमने करवा दिए हैं, जो इंपॉर्टेंट है, डेरिवेशन है उसमें बता दिया है, ठीक है, जो थ्योरी वगैरह है।
अब बात की जाए न्यूमेरिकल्स की, किसकी बात की जाए? न्यूमेरिकल्स की। तो न्यूमेरिकल्स में जो इंपॉर्टेंट है, जो एग्जांपल है और जो मैं न्यूमेरिकल्स है वो आपको बता देता हूँ, ठीक है बेटा। तो आप देखेंगे एनसीईआरटी का एग्जांपल 1.7 देखेंगे, देख लेना, पेज नंबर 17 पर दे रखा है, ठीक है बेटा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये वही न्यूमेरिकल्स है जो इंपॉर्टेंट है वही लिख कर लाया हूँ, ठीक है। एनसीईआरटी का ही एग्जाम्पल 1.9 दे रखा है और पेज नंबर 22 पर है वो, वो आप क्लियर कर लेंगे, ठीक है बेटा। मैं आपको पेज नंबर भी बताता जा रहा हूँ इसीलिए। एनसीईआरटी का ही एग्जाम्पल 1.11, 1.11 नहीं पढ़ते इसे हम, वन, वन नहीं पढ़ेंगे, 1.11 पेज नंबर 35 पर दे रखा है, वो आप क्लियर कर लेंगे। एनसीईआरटी का एग्जाम्पल 1.12 पेज नंबर 36 पर दे रखा है, कितने पर दे रखा है? पेज नंबर 36 पर दे रखा है। अब वो एग्जाम्पल क्लियर कर लेंगे। और ये चार तो हो गए आपके एग्जाम्पल हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको कुलोम्स लॉ से, क्या बेटा, कुलोम्स लॉ से न्यूमेरिकल पूछ सकता है और गॉस लॉ से न्यूमेरिकल पूछ लिया, मैंने अभी पहले बताया था। तो कुलोम्स लॉ और गॉस लॉ से आप न्यूमेरिकल कर लेंगे, एक दो प्रैक्टिस करेंगे आप, आठ दस जो जितनी प्रैक्टिस करना चाहें कर सकते हैं। और आप क्या करेंगे, कुलोम्स लॉ और गॉस लॉ से न्यूमेरिकल्स कर लेंगे। बाकी जो एग्जाम्पल मैंने ये बताए हैं आपको, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी आप कर लेंगे, ठीक है बेटा। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सब हो जाएगा, करने से सब कुछ होता है, ठीक है बेटा। और ये नहीं है कि मैंने कहा ना बर्डन नहीं लेना है आपको, पर डे के हिसाब से करते जाइए, जल्दी हो जाएगा। अभी हमारे पास कम से कम दो महीने का समथिंग है, ठीक है, तो उसमें आपका, आपका रिवाइज ही चल रहा है एक तरीके से, ठीक है। तो आपको रिवाइज, ये रिवाइज के साथ साथ आप रिवीजन के साथ आपको क्या करना है, ये करते चलना है, ठीक है बेटा। आप जैसे भी चैप्टर पढ़ते हैं, आप थ्योरी पढ़ते हैं, उसकी न्यूमेरिकल जो भी पढ़ते हैं, आप इन क्वेश्चंस को करेंगे, आपको क्लियर रहेंगे कि हाँ अब बाहर से आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जब आपके एग्जाम आ जाएंगे ना बेटा, तो फिर आपके लिए एकदम वो नहीं होगा कि हाँ आपको ज़्यादा पढ़ना है या इतना पढ़ना है, बहुत ज़्यादा सिलेबस है, कैसे पढ़ा जाए। फिर बच्चे ना, और एक और बात रखी, याद रखिएगा बेटा कि जो ट्वेल्थ क्लास का जो सिलेबस होता है ना, बहुत ज़्यादा होता है, आपको पता है, टेंथ क्लास से तो बहुत ज़्यादा हाई होता है, कहीं वन फोर्थ होता है एक तरीके से टेंथ का जो, और ट्वेल्थ का सिलेबस, समझ रहे हो, ट्वेल्थ का सिलेबस का एक सोचिए कि चार गुना कम होता है टेंथ का, समझ रहे हो, ये बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बर्डन होता है। पर आप अभी से करेंगे तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी एग्जाम पे, और अपनी तबीयत का ज़्यादा ख्याल रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। क्योंकि एग्ज़ाम के टाइम पर ना बेटा, तबीयत जो होती है वो बच्चों में बहुत बिगड़ जाती है। बात ये होती है कुछ तो टेंशन रहती है दिमाग में, ऊपर से आप फिर एक साथ पढ़े जा रहे हैं आठ दस घंटे, आठ दस घंटे डेली डेली पढ़ रहे हैं, फिर आप एक साथ जब सिलेबस नहीं कंप्लीट होगा तब क्या करेंगे, फिर एक दो सप्ताह एक जो टाइम बचता है ना, फिर आप उसी में पढ़े जा रहे हैं एक सप्ताह दो सप्ताह पहले से, फिर आप दस दस बारह बारह घंटे पढ़ रहे हैं, और उसमें ना इतने ज़्यादा फिर बैठता भी नहीं है दिमाग में, समझ रहे हो, एक साथ नहीं बैठ सकता ना दिमाग में आपको, जब तक आप किसी किसी की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो कैसे आ जाएगा दिमाग में, ठीक है। तो एक साथ बर्डन ना पड़े इसीलिए आप करेंगे, अपनी तबीयत का ख्याल रखें, क्योंकि मैंने देखा है बहुत से बच्चों को बोर्ड्स के टाइम पर उनकी बीमारी, उनके कहते हैं वो बीमार जल्दी पड़ जाते हैं, किसी को फीवर आ रहा है, किसी को, तो पर तो वही है ना कि टेंशन रहती है फिर, और ऐसा नहीं करना है आपको, ठीक है। और सिलेबस ज़्यादा है ही, आपको पता ही है, तो आप अभी से करेंगे सब कुछ हो जाएगा, टेंशन नहीं लेनी, ठीक है। और मैथ के भी हम बहुत जल्दी लाने वाले हैं आजकल में वीडियो टेंथ क्लास की और ट्वेल्थ की भी लाने वाले हैं, ठीक है। तो physics chemistry twelfth, physics chemistry math तीनों जाएंगे ट्वेल्थ की। टेंथ क्लास का भी सिलेबस पूरा कंप्लीट कर, कर, करेंगे हम, टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। धीरे धीरे करेंगे। मनीष भैया ही हैं, सभी करना ही है उन्हें ही है, ठीक है। कोई और तो है नहीं साथ में कि कोई वीडियो वगैरह अपलोड करे या कैसे भी, खुद ही अपलोड करना पड़ता है, खुद ही एडिट करना पड़ता है, सब कुछ करना पड़ता है, तो टाइम तो लगता है बेटा, आप समझते हो इस बात को, ठीक है। और फिर आपको पता ही है थोड़ा सा हर चीज़ ज़रूरी होता है, प्रिपेयर भी करना पड़ता है हमें, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आप करके आएंगे, ठीक है। अगली वीडियो आने तक पहले तो आप लोग कमेंट शेयर एंड लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेटा, ठीक है। तब तक के लिए, अगली वीडियो तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, और ध्यान रखिएगा सभी लोग अपनी तबीयत का और ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है बेटा। चलिए तब तक के लिए bye bye and take care, बहुत बहुत शुक्रिया।